जैजनेन दोस्तों मैं आज हूँ मुंबई महानगरी में जिससे सपनों की नगरी कहा जाता है और अपने सपनों को पूरा किया एक ऐसे व्यक्तिन है जिसकी ब्रस से जिसकी रंगों से अधूती है अविश्विशनी है अथियासिक अध्भुत कार हुए नमो कार मंतर को अपनी पैंटिंग के द्वारा दस करोड बार लिखना यह मामली बात नहीं है और व्यक्ति है जैन कमल जैन कमल आपका वहाँ जिन्दगी में बहुत बहुत स्वागत है आप लोग हमारे पास आए इससे बड़ी बात क्या होगे और वहाँ जिन्दगी में बच्पन से देख रहा हूं 300 एपिसोड सायद मैंने देखे हैं ललित बाबो आप बहुत अच्छा कुछ कर रहे है जैन च्टा आपको कहसे मिली कहां से मिली ये मुझे पता नहीं है टाइम सोफ इंडिया ने 20 साल मेरे वारे में लिखा था कि 20 क्रोड से जादा लोग अख्वारों के माध्यम से 60 से जादा न्यूज़पेपर मैंने डिजाइन किया हैं तो अख्वार के माध्यम से अख्वार के एक कखवार है आपके आँसे जो जुड़ा हुआ है ये करते करते मेरे मन में आया है कि मैं अक्षरों से और क्या करूँ जिसमें आध्यात्म आजाए फिलोसफी आजाए जैनिजम आजाए जैनिजम को मैं बाद में देख रहा हूँ मैं future of आध्यात्म आजाए इसके उपर काम करना शुरू किया इस भावना को लेते लेते मन में एक विचार आया विचार आते आते जब मैंने कारा रहा हूँ तो साथ साल के बाद इस research को करते करते मेरे मन में कुछ चीज़ें उमंग आई और जो विच्व में अपने आप में अनोकी दुनिया एकड़ी हो गई इसका मुझे अंदाजा नहीं था आपकी नजर में सबसे अध्भूत पैंटिंग कौन सी है ऐसा व्यक्तित्व जो हिंदी को लेके हिंदित्व को लेके चल रहा है वो है आचाहरे श्री विद्या सागर जी और मन में भावना आता है था कि मैं उनको अपने कागज में जिवित कैसे कर सकूँ और आचाहरे विद्या सागर जी को मैंने कन कन में जो दिल को साफ होने वाली बातें हैं उस बात को मैंने इस ड्राइंग में 15-20 दिन में कमरे में बंग था और एक पागलपन आया और उस पागलपन के हुजूम में उस तुफान में मेरे सामने आचायरी विद्याचागर जी जिन्दा हो गए महाप्रजगी जी की 3D पैंटिंग कैसा संभू होता कि जब महाप्रजगी जी को स्टडी करने लगा तो मेरे मन में भावना आई कि मैं रूबरू उनके दर्सन कैसे करूं और मेरे पास वो हो और मैं रोज उनको देख पाऊं इस भावना को ले करके मैंने उन पे काम सुरू किया विदेश भी गया और उसके टेस्ट पिस करते करते मैंने 3D में एक कलपना की आपने अपने जीवन में आज तक क्या किया जैन कमल अभी आपने कहा कि मेरा पागलपन है मैं ABCD नहीं जानता तो वो व्यक्ति ब्रहम लिपी को कम्प्यूटर में कैसे अविश्कार कर सकता है कैसे आपने इस काम को किया यह बड़ा सर्प्राइज हुआ अचायर सुनील सागर जी एक दिगंबर सादू है सर्मती सागर जी के ग्रूप के उनसे मैं मिला था वो न लैप्टॉप देखते हैं लाइट में रहते हैं न ट्यूब लाइट में रहते हैं न केंडल में रहते हैं उन्होंने मुझे मेरे अंगुठे वाली बात हुई उनके साथ उन्होंने बोला एक लब वाली बात आप मेरे पास में रात के तीन बजे आओ मैं तुम्हें ब्रह्मी लिपी सिखा दूँगा ऐसा भास करने भी भी हाल में लिखा हैं तो तीन बजे एक साधू इतना बड़ा साधू 50 लोगों का सं बात हैं और उनके पास में तीन बजे गया तो छत के ऊपर वो बैठके स्टीट लाइट में मुझे ब्रह्मी लिपी लिखने के कुछ ज्यान दे दिये उसके बाद मैंने मेरे मन में आया क्यों नहीं मैं ब्रह्मी लिपी फ्यूचर में स्टेम्प लाने वाला हूँ लिपी के कुछ अक्षरों को सिर्फ नमोर हुन जाने के पांच लाइं को मैंने कीबोर्ड पर कनवर्ट किया साड़े चार साल लगे हैं मुझे लेकिन आज वह एक मेरे पास बहुत ही खुशूरत अमानत है जेन कमल आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप वह जिंदगी में सामिल हुए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैं वह जिंदगी में सामिल नहीं हुआ मुझे लग रहा है कि मैं वह जिंदगी जब पैदा हुई थी तब से मैं साथ हूँ वहाँ जिन्दगी आने वाले समय में और समय बरवाद न करें और डायमंड की तरह GTV और बड़े-बड़े Sony TV की तरह चमके और आगे आए और बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स को लेके आए और धमाल करें वर्ल्ड में ऐसी मेरी सुखकामना है ललित वाबो आपके साथ और प्रोजेक्ट्स